आज ये जो फूड आइटम मैं आपको बताने वाली हूँ, ये गर्मियों में प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए एक रामबाण उपाय है। लेकिन इसके कुछ नियम कानून हैं, इसके कुछ शर्तें हैं। अगर आप इन शर्तों को फॉलो करते हैं तो ये चीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। जो बच्चे की ओवरऑल ग्रोथ होती है उसमें आप देखिएगा कि सडन बच्चे की ग्रोथ में चेंजेस आए हुए हैं और बच्चे का जो वज़न है वो भी बढ़ाने के लिए बहुत मददगार है। तो ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel twins my world care पे बहुत बहुत स्वागत है। तो गर्मियों के दिनों में जैसे ही गर्मियाँ स्टार्ट होती हैं, कुछ दिनों के बाद आपको आम दिखना शुरू हो जाते हैं। ये आम इतने ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल हैं, प्रेग्नेंट लेडीज़ की बात कर रही हूँ या फिर अदर बहुत सारे लोग, सबके लिए बेनिफिशियल हैं, लेकिन इसकी क्वांटिटी का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके नियम कानून कुछ इस तरह के होते हैं कि अगर आप आम का सेवन सही रूप से करते हैं तो वो आपके गर्भस्थ शिशु के ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपने जैसे मान लीजिए कि एग्जाम्पल के तौर पे कि आपका तीसरा महीना चल रहा है और उस टाइम पे अगर आपने अल्ट्रासाउंड कराया है और जस्ट एक महीने के बाद अगर आप आम का सेवन करके जाते हैं, एक महीने के बाद आप देखिएगा कि बच्चे के ओवरऑल ग्रोथ में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है, बच्चे का वज़न भी पहले से थोड़ा बढ़ता है। ऐसे जैसे जैसे बच्चा अपने जेस्टेशनल एज को कंप्लीट करता है उसकी ग्रोथ अच्छी होती जाती है। लेकिन आप देखिएगा कि पिछले महीने से लेके अगले महीने में आपको अगर कभी हाईलाइट होके भी आता है कि fetal जो वेट है वो अच्छी नहीं जा रही है, लेकिन आम का अगर सही रूप से अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो डेफिनेटली आपकी प्रेगनेंसी में जो गर्भस्थ शिशु है उसके वजन को बढ़ाने के लिए एक रामबाण उपाय है। अब आम का सेवन आपको कैसे करना है, तो आम में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि काफ़ी अच्छे डाइटरी फाइबर होते हैं। जो डाइटरी फाइबर होते हैं वो आपके बॉवेल सिस्टम यानी कि गट के सिस्टम को अच्छा हेल्दी बनाने के लिए हेल्प करते हैं। साथ ही साथ जिन महिलाओं को अगर प्रेगनेंसी के दौरान कॉन्स्टिपेशन होती है, कॉन्स्टिपेशन को भी ये बहुत हद तक कम कर देता है। और अगर आप इसका नियमित रूप से सेवन करते हैं तो अच्छी मात्रा में आपको मिनरल और कुछ विटामिन्स भी अवेलेबल होते हैं जो कि आपकी और आपके बच्चे के लिए हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन आम को खाने के लिए नियम क्या होते हैं कि अगर आप पूरी तरह से हेल्दी हैं, कोई जेस्टेशनल डायबिटीज़ का खतरा नहीं है। रिमेंबर, मेरी बात को ज़रूर पॉइंट आउट कर लीजिएगा कि आपके जेस्टेशनल डायबिटीज़ आपको नहीं होना चाहिए। अगर आपको जेस्टेशनल डायबिटीज़ है तो ऑब्वियस ही बात है कि जो भी अगर आप फ्रूट खाते हैं, फ्रूट की भी मात्रा को डॉक्टर्स काफ़ी ज़्यादा लिमिटेड कर देते हैं, क्योंकि फ्रूट की जो भी मीठापन होती है वो भी जिनको जेस्टेशनल डायबिटीज़ है उनके लिए बिल्कुल खतरा हो सकता है। तो जिनको जेस्टेशनल डायबिटीज़ है उनके लिए नो मैंगो, उनको मैंगो नहीं खानी चाहिए। अगर खानी भी चाहिए तो अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछ लीजिएगा कि कितनी मात्रा में खाएं, कितने पीस खाएं, क्या करें, वो आप क्लियर उनसे ज़रूर कर लीजिएगा। और अपनी जो भी डाइट है, डाइट चार्ट को भी आप अपने डॉक्टर से, जो भी न्यूट्रिशनिस्ट है उनसे आप बनवा सकते हैं। लेकिन जेस्टेशनल डायबिटीज़ अगर आपको नहीं है तो ही आप आम का सेवन कर सकते हैं। दूसरी, अगर आपकी प्रेगनेंसी एकदम लो रिस्क है, नॉर्मल है, बिल्कुल कहीं कोई परेशानी नहीं है तो ही आप आम का सेवन कर सकते हैं। क्योंकि अगर आपको हाई रिस्क प्रेगनेंसी है, आपको हाई बीपी की भी प्रॉब्लम है, तो ऐसे केस में भी आपको अवॉइड करना चाहिए थोड़ा मैंगोज़। अब आप बोलोगे कि अवॉइड करने के लिए इतनी सारी मैंने बातें बोल दी और आप फ़ायदे बता रहे हो, तो फ़ायदे जी हाँ बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन उसको खाने के नियम होते हैं। नियम ये होते हैं कि खाली पेट आपको आम का सेवन नहीं करना है। आप अगर आम खा भी रहे हैं तो भोजन करने के एक घंटे के बाद आप आम का सेवन करें और दिन भर में कोशिश करें कि एक आम खाएं। एक बड़ा सा जो मीडियम साइज़ का या बड़ा सा जो एक आम है वो आपके लिए सफिशिएंट है, उससे ज़्यादा खाने की ज़रूरत नहीं है। अब आप बोलोगे एक आम में हमारा क्या होगा, तो नहीं, अगर आप इसका हेल्थ बेनिफिट लेना चाहते हैं तो एक दिन में एक आम आपके लिए हेल्थ बेनिफिट देके जाएगा। लेकिन वहीं पर अगर क्वांटिटी बहुत ज़्यादा इसकी सेवन करने लगेगा तो ये उल्टा एडवर्स इफेक्ट आपके शरीर में दिखाई देगा, ब्लड शुगर को काफ़ी ज़्यादा हाइक कर देगा, प्रॉब्लम आ सकती है। तो आपको प्रॉब्लम नहीं इसको एक्सेप्ट करना है, बल्कि उसकी हेल्थ बेनिफिट को लेना है। तो दिन भर में एक आम आम खाना है आपको, चाहे वो दोपहर के टाइम पे खा लीजिए। और कोशिश करिए कि अगर आप बच्चे की जो वज़न को अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो दूध के साथ आप आम का सेवन करिए। जैसे कि दूध और केले को मिक्स करके जब खाते हैं तो उससे वज़न बढ़ता है। लाइकवाइज इसी तरह से अगर आप गर्भस्थ शिशु का भी वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो दूध के साथ स्मूदी बना के आप शेक वगैरह बना के भी आम का सेवन कर सकते हैं। और डेफिनेटली आप देखिएगा कि अगर आपके बच्चे को हाईलाइटेड अगर आया है कि आपके बच्चे की वेट कम है तो आपके बच्चे की वेट को बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा मददगार साबित हो सकती है। तो इस पॉइंट को आपको भूलना नहीं है। और रात में या शाम के वक्त भी आपको आम का सेवन नहीं करना चाहिए और बहुत ज़्यादा आपको एक्स्ट्रा शुगर मिलाने की भी ज़रूरत नहीं है। जो आम के अंदर इटसेल्फ एक काफ़ी ज़्यादा एनर्जी होती है, काफ़ी ज़्यादा कार्ब्स होते हैं, अच्छी मात्रा में शुगर होती हैं, जिसको डाइजेस्ट कर पाने के लिए आपका शरीर भी वर्कआउट कर रहा होता है। तो एक्स्ट्रा शुगर मत मिलाइएगा, जो भी इसके नेचुरल शुगर हैं उनका फ़ायदा उठाइए, वो अच्छे खासे मीठे होते हैं, उससे आप धीरे-धीरे करके उसका हेल्थ बेनिफिट लीजिए। अगर आप स्मूदी में एक्स्ट्रा काफ़ी ज़्यादा शुगर मिलाते हैं तो आप बेनिफिट के बारे में सोचिएगा और उल्टा एडवर्स इफेक्ट आ जाएगा। तो वैसी गलती आपको नहीं करनी है। नॉर्मल क्वांटिटी में इसका सेवन करें। मान लीजिए कि दो आम अगर आपको खाने की इच्छा है तो छोटे-छोटे मीडियम मीडियम साइज़ के आप आम खा सकते हैं दो, लेकिन अगर नॉर्मल एक आम बड़ा सा है तो only one mango is sufficient, उससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा मेरे चैनल को अपने दोस्तों के साथ और मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक के पेज को लाइक करना ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World Care.